नमस्कार दोस्तों, Asardar Nushkhe के स्पेशल एपिसोड में आप सबका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ गर्मी में अपने त्वचा का कैसे ख्याल रखें। दोस्तों, इस खास एपिसोड में मैं बताऊंगा कि ऑयली फेस के लिए आप अपने तरफ से किस तरीके से अपने फेस का ख्याल रख सकते हैं। जैसे कि जानते हैं दोस्तों, गर्मी शुरू होते ही हमारे स्किन में बहुत सारी समस्याएं होने लगती हैं और जब भी हम धूप में निकलते हैं तो त्वचा मुरझा से जाती है। रोज़ रोज़ पार्लर जाना तो हर किसी के लिए संभव नहीं होता है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा चीज़ों को आप कर लेते हैं तो इससे जो है आपको पार्लर जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और आपका स्किन जो है वो मुरझाने से बचा रहेगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं इसी के बारे में बात करूंगा। डिटेल में मैं बताऊंगा कि किस तरीके से आप जो है अपने त्वचा का ख्याल रख सकते हैं। और अभी तक अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे रेड बटन पर क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो इस तरह के तमाम वीडियो आपके इनबॉक्स में मिलेगा और आप जो है हमारे द्वारा दिए जाने वाले हर एक अपडेट से अपडेटेड रह सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं ऑयली फेस के लिए। दोस्तों, सबसे पहले आपको अगर आपका फेस ऑयली है तो क्लींजिंग करना ना भूलें। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो दिन में दो या तीन बार अपने चेहरे को किसी बेहतरीन क्लींजर से साफ़ करें। इसके बाद आप कर सकते हैं स्क्रबिंग। दोस्तों, तैलीय त्वचा के लिए बने हुए स्क्रब का प्रयोग आप अपनी नाक और गाल के पास मृत कोशिकाओं और ब्लैक हेड को हटाने के लिए कर सकते हैं और इसके लिए स्क्रब को नाक और गाल के पास हाथों से मलें और फिर साफ पानी से चेहरे को धुल लें। दोस्तों, इसके बाद बात कर लेते हैं फेस पैक के बारे में। दोस्तों, तैलीय त्वचा वालों को सप्ताह में एक बार फेस पर मास्क ज़रूर यूज़ करना चाहिए। चेहरे में अतिरिक्त तेल हटाने के लिए संतरे के छिलके का पाउडर बना लें। इसमें एक चम्मच बेसन और एक चम्मच गुलाब जल मिलाकर मास्क बनाएं और फिर इसे चेहरे पर लगाएं। थोड़ा सूख जाने के बाद इसे पानी से धो लें। दोस्तों, इसके बाद आप कर सकते हो दूसरे टिप्स को और इस्तेमाल। इसमें यह है कि मुल्तानी मिट्टी की तासीर ठंडी होती है, इसलिए आप मुल्तानी मिट्टी का लेप भी 30 से 40 मिनट तक लगा के छोड़ दें और फिर जो है फेस पानी से धुल लें। इस तरीके से आपको इसमें काफ़ी हद तक फ़ायदा मिलेगा। अब दूसरों बात कर देते हैं नींबू, सेब और अम्लीय औषधि के बारे में। दोस्तों, एक सेब को लेकर बारीक काटकर किसी मिक्सी में थोड़ा सा पानी मिलाकर पीस लें। अब इसमें एक नींबू का रस, एक चम्मच नींबू का रस, एक चम्मच लेवेंडर और फिर पिपरमिंट की पत्तियों को पीसकर इसे अच्छे से मिला लें और इस पेस्ट को चेहरे पर लगा के 15 से 20 मिनट तक छोड़ दें और फिर इसे हल्का पानी से चेहरे को धो लें। दोस्तों, अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको जो ऐलीय त्वचा है इसमें बहुत हद तक फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों, कैसा लगा ये वीडियो? इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस तरह से आपको इस तरह के तमाम वीडियो आपके इनबॉक्स में मिलेगा और आप जो है हमारे द्वारा दिए जाने वाले हर एक टिप्स ट्रिक्स से अपडेटेड रह सकते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।